दोस्तों अगर मार्केट देखें तो बैंक निफ्टी फ्यूचर जो है वो चालीस हज़ार छः सौ अट्ठावन के आसपास यहाँ चल रहा है। एक बार हम इसका चार्ट देखते हैं। दोस्तों अगर हम इसका चार्ट देखें तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये चार्ट में शो हो रहा है कि ये vwap के जस्ट बिल्कुल पास में है। आप यहाँ देख भी सकते हैं जो अभी कैंडल जो लास्ट बन रही है, मैं छोटा करके देखा चार हज़ार छः सौ इक्यावन पे जस्ट ये टच कर रही है। तो दोस्तों हमने अभी एक बजकर अट्ठावन मिनट हुए हैं, एक बजकर सत्तावन मिनट पर हमने ट्रेड लिया है। आप यहाँ देख भी सकते हैं दो सौ पाँच रुपये के भाव पे हमने यहाँ ट्रेड लिया है। ठीक है, एक बजकर सत्तावन मिनट, तो हमने एक लॉट में ही ट्रेड लिया है अभी। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसमें स्टॉप लॉस लगाते हैं। स्टॉप लॉस लगाने के लिए हम इस पर क्लिक किया है, यहाँ एस एल पे जाते हैं, स्टॉप लॉस लिमिट। तो हमें यहाँ दो प्राइस भरने हैं, तो हम यहाँ ट्रिगर प्राइस भर देते हैं वन नाइन्टी वन का। तो ओवरऑल अब हम चौदह पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाने वाले हैं और यहाँ हम कर देते हैं वन नाइन्टी। ठीक है, तो हमारा चौदह पॉइंट का स्टॉप लॉस लग चुका है। और अगर हम अपने टारगेट की बात करें तो हम यहाँ डबल का टारगेट लेने वाले हैं। ठीक है, तो अभी देखिए, तो अभी फ़िलहाल ये प्लस में ही चल रहा है। तो आप यहाँ देख भी सकते हैं कि हमने मॉर्निंग में भी एक ट्रेड लिया था और वहाँ हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस उठ गया और हमें लगभग बीस पॉइंट वहाँ। और दोस्तों ये हमारा सेकंड ट्रेड है जिसमें अभी हमें थोड़ा सा प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, दो बज चुके हैं। तो दोस्तों हमें हमेशा अपने ट्रेडिंग सेटअप जो है हमारा उस पर विश्वास रखना है। ट्रेड जब भी लेना है जब वो हमारे एरिया में आए। जैसे कि मैं vwap के आसपास ही ट्रेड करता हूँ तो मैंने काफ़ी वेट किया। अब दो बजने के बाद दो बजे के आसपास हमें ट्रेड मिला है तो हमने उसमें एंट्री ली है। मैंने सेम स्ट्राइक प्राइस में एंट्री ली है चालीस हज़ार नौ सौ के सी में। ठीक है, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि एक बार हम इसका चार्ट दोबारा देखते हैं। तो आप यहाँ देखिए vwap को जस्ट टच करके गया है। अब ये फ़िलहाल ऊपर जा रहा है मार्केट, देखते हैं कहाँ तक ये जाता है। दोस्तों अभी हम यहाँ आए दस मिनट बाद, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जो मार्केट है थोड़ा सा ऊपर आ चुका है, जो चालीस हज़ार सात सौ छियालीस के आसपास बैंक निफ्टी फ्यूचर आ चुका है। आप यहाँ देखिए कितनी एकदम से तेज़ी आई है यहाँ और हमें बारह सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो हमारा जो टारगेट था लगभग लगभग तीस पॉइंट का, वो लगभग लगभग अचीव हो चुका है। या तो हम एग्जिट कर सकते हैं, नहीं तो हम एक काम करते हैं अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके ऊपर ले आते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ ट्रिगर प्राइस में दो सौ एक का प्राइस यहाँ लिख देते हैं और हम इसे रिव्यू कर देते हैं। तो आप यहाँ देखिए, तो अब हमारा जो स्टॉप लॉस है खाली चार पॉइंट का ही यहाँ रह गया है। तो दोस्तों अब हम थोड़ी देर बाद आए हैं, दो बजकर छब्बीस मिनट हुए हैं। तो आप यहाँ देखिए जो मार्केट ऊपर गया था थोड़ा सा नीचे आ गया है। जो हमने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके रखा था वो दो सौ एक के प्राइस पे यहाँ हमने रखा है। तो अगर ये दो सौ एक का प्राइस आता है तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और हमें खाली चार पॉइंट का ही लॉस होगा। और हम इसके बाद कोई ट्रेड नहीं लेने वाले क्योंकि ये हमारा सेकंड ट्रेड है। हम आज प्लस में ही जाएंगे, मतलब पॉजिटिव में ही जाएंगे। एटलीस्ट हमें चार सौ रुपये का प्रॉफिट यहाँ ज़रूर होगा क्योंकि मॉर्निंग में फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट हुआ था।
तो दोस्तों अभी फ़िलहाल यहीं चल रहा है, 210 के आसपास ही चल रहा है। दो बजकर अट्ठाईस मिनट यहाँ हो चुके हैं। तो दोस्तों अपनी ट्रेडिंग साइकोलॉजी पर हमेशा नियंत्रण रखना, ऐसा नहीं कहीं भी और किसी भी टाइम आप ट्रेड ले लें। बस आप यहाँ देखिए कि अगर ट्रेड आपके एरिया में आ रहा है तभी ट्रेड लें, तो इससे हमारे लॉस भी कम हो जाएंगे और हमें प्रॉफिट के चांस भी बढ़ जाते हैं और स्टॉप लॉस हिट होने के चांस भी कम हो जाते हैं। क्योंकि जैसे मैंने vwap के आसपास यहाँ ट्रेड लिया है तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि हमारा, क्योंकि हमने अब ट्रेल कर दिया है तो हिट भी हो जाए, बट जो 191 का प्राइस रखा है तो vwap के आसपास तो बहुत रेयर चांस है कि हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाए। अगर मार्केट नीचे ही जाएगा, स्टॉप लॉस हंटिंग होगी तो बिल्कुल हिट होगा, अदरवाइज़ हम प्रॉफिट में बिल्कुल जाएंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि अभी सात सौ सत्ताईस रुपये अभी प्रॉफिट शो हो रहा है। दोस्तों हम यहाँ थोड़ा वेट करेंगे क्या होता है क्या नहीं, बट ज़्यादा ट्रेड हम यहाँ नहीं लेंगे, ये हमारा दूसरा ही ट्रेड है। और अगर हम अननेसेसरी ट्रेड लेते रहेंगे, जितने ज़्यादा ट्रेड लेंगे उतने ही ज़्यादा हमारे लॉस के चांस बढ़ जाते हैं। तो कम से कम ट्रेड लीजिए, मतलब नंबर ऑफ़ ट्रेड्स कम कीजिए, जितने आप कम रखेंगे उतने चांसेस कम होंगे लॉस के। तो लॉस पे थोड़ा कंसंट्रेट करना है, प्रॉफिट अपने आप आता है, प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए जब भी हमें प्रॉफिट लगता है कि हमें बुक करना है। तो दोस्तों अभी 207 पे है, देखते हैं क्या होता है, हमारा स्टॉप लॉस हिट होता है या नहीं। तो दोस्तों हम दोबारा से आए हैं, दो बजकर बावन मिनट यहाँ हो चुके हैं। अगर हम देखें, अभी हम चार्ट देखते हैं एक बार, तो आप यहाँ देखिए नीचे आके दोबारा से vwap को टच करके दोबारा से ऊपर जा रहा है। तो दोस्तों दो बार ये vwap को टच कर चुका है, अभी फ़िलहाल ये अपने पिवट पॉइंट पे है। तो एक काम करते हैं, हम जो भी मिल रहा है अभी उसी पे एग्जिट करते हैं, क्योंकि दो बजकर बावन मिनट हो चुके हैं, कुछ भी हो सकता है। जो भी हमें प्रॉफिट मिल रहा है हम उसी पे एग्जिट करेंगे। जैसे 220 का प्राइस आ चुका है तो हम जल्दी ही से एग्जिट कर लेते हैं, ठीक है। तो हम चलते हैं अपने जो हमने स्टॉप लॉस लगाया उस पर क्लिक करते हैं, मॉडिफाई पे जाते हैं और मार्केट करके हम इसे मॉडिफाई कर देते हैं, जिससे हम यहाँ एग्जिट हो जाएंगे। जो भी प्राइस अभी चल रहा है, जैसे 219 का प्राइस शो हो रहा है तो हम उस पर एग्जिट हो जाएंगे। दोस्तों हम यहाँ एग्जिट हो चुके हैं, आप यहाँ देख सकते हैं कि 219.95 के प्राइस पे हमने यहाँ एग्जिट कर लिया है, ठीक है। तो 205 पे हमारी एंट्री हुई थी, 219.95 पे हम एग्जिट कर चुके हैं। मॉर्निंग में हमने 210 पे एंट्री ली थी और 232 पे हमने यहाँ एग्जिट किया था, ठीक है। 210 पे एंट्री ली थी, 232 पे एग्जिट, 205 पे एंट्री, फिर 219 पे एग्जिट। तो छोटे छोटे हमने प्रॉफिट यहाँ लिए हैं, दो लॉट, दो लॉट, एक एक लॉट में ही काम किया है, वो खाली दो ही ट्रेड लिए हैं। तो ओवरऑल यहाँ नौ सौ पंद्रह रुपये का प्रॉफिट है। ओवरऑल जो हमारे यहाँ मार्जिन लगा है, जो हमने एक ट्रेड में लगा था, लगभग लगभग हमारे पाँच हज़ार रुपये लगे हैं और हर ट्रेड में हमने लगभग लगभग दस परसेंट के आसपास नौ से दस परसेंट प्रॉफिट यहाँ लिया है। तो दो ट्रेड में हमारे ओवरऑल यहाँ हज़ार रुपये हो चुके हैं, हज़ार नहीं नौ सौ रुपये यहाँ हो चुके हैं।
तो दोस्तों जो भी प्रॉफिट यहाँ शो हो रहा है एक छोटा सा प्रॉफिट है, बट एक डिसेंट प्रॉफिट है, क्योंकि हमने जो मार्जिन यूज़ किया है, जो हमने फंड यूज़ किया है, हमने ज़्यादा यूज़ नहीं किया, हमने लगभग लगभग पचपन सौ रुपये के आसपास का फंड यहाँ यूज़ किया, तो उसके अकॉर्डिंग बहुत अच्छा प्रॉफिट है। तो दोस्तों हम मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए धन्यवाद।